हाई गाईज वेलकम एक माई चानल मैं हूँ सुगम और मेरे चानल पर फिट से एक बर आपका स्वागत है तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही रिक्फेस्ट टॉपिक लिए हैं क्योंकि मुझे बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं कि जब मैं कोई विट लॉस ड्रिंग बत आज मैं इसी भी बात करने वाली हूं कि आप किस तरह से बिना बॉडी के पैट को कम किये हुए अपने तनी अर्य के पैट को कम करें यानि कि कुछ लोगों का पेट साइड में बुपरा वाले कुछ लोगों का नीचे अब्डॉमिनल एरिया में निकला हुता है अब डॉमि पेट है वह बहुत तेजी से अंदर किया था क्योंकि यह रिंग इस्पेशली वहीं पर जाके वर्ट करता है और आपके अप्डॉमिनल एरिया के फैट को भर्ट करता है और सबसे अच्छी बात यह है कि आपके अपर बोड़ी को यह बिल्कुल टच भी नहीं करेगा यानि कि अगर आप जैसे कुछ लोगों के साथ क्या होता है कि उनके फैस का भी फैर चला जाता है जबकि वो चाहते है कि फैस थोड़ा सा गोलुमोली रहे तो टाइम को बढ़ते हैं और वीडियो की तरह बढ़ते हैं लेकिन उससे पहले जिन लोगोंने मेरे चानल को भी तक सब्स आई बटन पर तो वहां पर जैसे क्लिक करेंगे आप मेरे उस चानल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करें तो चले चलते हैं वीडियो की तरह आपको आधा लिटर वाटर लेना है और यह वीडियो पूरा देखेगा तब ही आपको समझ में आगा कि आपको इसे कैसे लेन जब हमें क्यांना है तो यहां पर मैंने आधा लिटर पानी लिए हैर उसे अचला आया है है और यहां पर मैं अग्रीनटी यहां कि एक से 2 मिनट तक इसे में बहुएल करूंगी जब से बॉयल आ जाएगा तब मैं सहे एक से दो मिनट तक श्यूज करने देरी प्लेंm इसे ही छोड़ दोंगे जिससे कि इसके अच्छे से इंफ्यूज हो जाएं तो हो सके तो आप भी ग्रेंटी के बैक्स मत लीजेगा लूज वाली ग्रेंटी लीजेगा फिर्ट्स एंग्रेंटी में कैपिं की मात्रा अधिक होने के कारण यह हमारी पेट के चर्बी को बहुत करती है तो इसलिए ग्रेंटी जो है वह बहुत अच्छे से हमारी बॉडी पैट को कम करती है विदाउट एक्सराइस विदाउट योग तो बहुत अच्छे से आप इसको इंफ्यूज करिए तो यहां पर मैं इसे एक से दो से दो मिनट के लिए धीमी आज पर ऐसे ही छोड कर लिए तो यह जो परा कंटेनर है यह हाफ लिटर का है अब आप इसमें एक लैमन अच्छे से डाल लीजे पूरा एक लैमन आपको लेना है और इस लैमन को मैं इसमें ही डाल दूंगे जिसे कि जितना भी इसका रस है वह इसमें पूरी तरह से इंफ्यूज हो जाए और आ आप सोचें आप इसे लुकमों बर्क करके पिये नहीं आपको इतना ही गरम इसे ऐसे ही पीना है यानि कि सिप सिप जैसे आप चाय पीते हैं आपको इसे वैसे ही पीना है तो अभी मैं आगे आपको बताऊंगी कि आपको इसे कैसे लेना है कब लेना है तो प्रेंट्स आप आपको अभी आगे बताऊंगी कि आपको इसे कैसे लेना है, कब लेना है, हो सके तो इसे दिन में तीन टाइम लीजे, यानि कि जैसे मैं बताती हूँ कि ब्रेकफास के बाद, डिनर के बाद, और लंच के बाद, इससे क्या होगा, कि जो कुछ भी आप खा रहे हो, वो especially क्या ह और मतब तीनों टाइम में मिलके बाद लोगे, तब ये आपके उस पर्टिकुलर खाने पर जाके काम करेंगा, और उसे जितनी भी अच्छी चीज़ें वो निकाल लेगा, और बिकार चीज़ें आपको निकाल के बाड़ी को डिटॉक्सी फाइन भी कर देगा, I hope आपको य उसमें ब्यूटी टेप्स और हेर केर एंड मेले ब्लोग्स भी आते हैं, तब तक के लिए, बाइ-बाइ